बात जब जनता के सरोकार की होगी तब Baat Hindustan Ki होगी। नमस्कार, मैं हूं यश खुराना और आप देखना शुरू कर चुके हैं Punjab Kesari. आज के कार्यक्रम में मैं बात हमारे एनवायरनमेंट के बारे में करूंगा, क्योंकि आज वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे है। लेकिन मुझे अफसोस इस बात का है कि इस विषय में न तो सरकार की रुचि है और न तो जनता इसमें इंटरेस्ट रखती है। बाकी टीवी चैनल्स का सिलेबस तो आपको पता ही है। वैसे इस विषय पर चर्चा करके भी कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि ये इसका समाधान बिल्कुल भी नहीं है। सच ये है कि इस तरह के एनवायरनमेंट को बनाने में हम सब जिम्मेदार है, जिसको हम भुगत भी रहे हैं। लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है और चाहकर भी हम कुछ नहीं कर सकते। आपको तथ्य ज़रूर बता सकता हूं, आगाह कर सकता हूं, बाकी आपकी मर्जी। 19वीं शताब्दी की समाप्ति के बाद से ही धरती के तापमान में बढ़ोतरी जारी है। वैज्ञानिकों के मुताबिक यदि तापमान में डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड तक इजाफा होता है तो इसके घातक नतीजे होंगे। इसमें मौसम चक्र प्रभावित होगा, जिससे सूखा, बाढ़, चक्रवात आदि का खतरा बढ़ेगा। यदि तापमान दो डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ता है तो हालात और विनाशकारी होंगे। चिंता की बात यह है कि ऐसे हालात दुनिया भर में दिखाई देने लगे हैं। अभी पिछले महीने ही प्रकाशित हुए ऑस्ट्रेलिया के मैक्वेरी विश्वविद्यालय के एक अध्ययन के मुताबिक प्लास्टिक प्रदूषण से निकलने वाले रसायन समुद्र में मौजूद उन बैक्टीरिया को नुकसान पहुंचा रहे हैं जो हमें दस फीसदी तक ऑक्सीजन देते हैं। वैज्ञानिकों के मुताबिक दुनिया भर के समुद्रों में हर साल करीब अस्सी लाख टन प्लास्टिक फेंका जाता है, यानी हर मिनट एक ट्रक प्लास्टिक कचरा समुद्र में ठेल दिया जाता है। तो वहीं ग्लोबल वार्मिंग की वजह से बढ़ते तापमान के कारण पूरी दुनिया में ग्लेशियरों के अस्तित्व पर संकट मंडरा रहा है। जलवायु परिवर्तन का सर्वाधिक दुष्प्रभाव हिमालय क्षेत्र के ग्लेशियरों पर पड़ रहा है। वैज्ञानिकों ने चेताया है कि चरम जलवायु परिवर्तन के परिदृश्य में सतलुज नदी घाटी के ग्लेशियरों में से पचपन फीसद दो हज़ार पचास तक, सत्तानवे फीसदी दो हज़ार नब्बे तक लुप्त हो सकते हैं, जिससे भारत में बड़े पैमाने पर जल संकट की स्थिति होगी। कहने को बहुत कुछ है, तथ्य बहुत हैं, बताने को इतना कुछ है कि दो दिन भी कम पड़ जाएंगे। आप भी तथ्यों की सैर करते करते बोर हो गए होंगे, इसलिए दूसरे टॉपिक पर आते हैं। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के गृह मंत्रालय संभालते ही जम्मू कश्मीर में नए सिरे से परिसीमन की कवायद शुरू होने की अटकलें लगने लगी। इससे न केवल सियासी सरगर्मी बढ़ गई, बल्कि पीडीपी मुखिया महबूबा मुफ्ती ने विरोध भी करना शुरू कर दिया। लेकिन अब ऐसी खबरें आ रही हैं कि गृह मंत्रालय में फिलहाल ऐसी कोई कवायद नहीं चल रही। गृह मंत्री अमित शाह की बैठक में भी परिसीमन को लेकर कोई चर्चा नहीं हुई। वहीं ऐसा कोई प्रस्ताव भी गृह मंत्रालय के किसी टेबल पर नहीं है। दरअसल अमित शाह के गृह मंत्री बनने के बाद से मीडिया में खबरें आई थी कि केंद्र सरकार जम्मू कश्मीर में परिसीमन कराने की तैयारी में है। इस अटकलों को जोर तब मिला जब अमित शाह ने गृह मंत्रालय संभालने के बाद जम्मू कश्मीर के राज्यपाल सत्यपाल मलिक के साथ बैठक भी की। इस लिहाज से माना जा रहा था कि मिशन कश्मीर उनका खास टारगेट है। स्थानीय बीजेपी नेता जम्मू कश्मीर में परिसीमन चाहते हैं। इसके लिए वे राज्यपाल को पत्र लिखकर भी मांग उठा चुके हैं। जम्मू कश्मीर बीजेपी के अध्यक्ष कविंदर गुप्ता ने भी कहा था कि वह राज्यपाल को परिसीमन के परिसीमन के लिए लिख चुके हैं ताकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख क्षेत्र के साथ न्याय हो। जम्मू कश्मीर में 111 विधानसभा सीटें आती हैं, फिलहाल सतासी पर ही चुनाव होते हैं। इसकी वजह यह है कि संविधान के सेक्शन सैंतालीस के मुताबिक 24 सीटें खाली रखी जाती हैं। दरअसल खाली 24 सीटें पाक अधिकृत कश्मीर के लिए छोड़ी गई थी। स्थानीय बीजेपी नेता चाहते हैं कि ये खाली 24 सीटें जम्मू क्षेत्र के खाते में जोड़ दी जाएं, जिससे उसे फायदा हो, क्योंकि 2014 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी यहां कुल सैंतीस में से 25 सीटें जीत चुकी है। इस नाते जम्मू में बीजेपी का दबदबा माना जाता है। जम्मू कश्मीर में आखिरी बार उन्नीस सौ पचानवे में परिसीमन हुआ था। यूं तो राज्य के संविधान के मुताबिक जम्मू कश्मीर में हर 10 साल के बाद परिसीमन होना था, मगर तत्कालीन सीएम फारूक अब्दुल्ला ने 2002 में इस पर 2026 तक के लिए रोक लगा दी थी। देश के अन्य राज्यों में 2002 की जनगणना के आधार पर परिसीमन हो चुका है, मगर जम्मू कश्मीर इससे अछूता है। इस देश में किसी चीज की चर्चा हो या ना हो, लेकिन घोटालों की चर्चा जरूर होती है। एक बार फिर घोटाला हुआ है, मुबारक हो। यूपी में किसानों के साथ धोखाधड़ी हुई है। गरीब किसानों को बांटने के लिए कई क्विंटल बीज खरीद कर उनको मुहैया कराए गए, लेकिन ये खरीद और आपूर्ति महज कागजों में हुई है। साफ है कि किसानों को इससे कुछ नहीं मिला। धोखाधड़ी के इस मामले में बीज खरीद की फर्जी रसीदों पर अधिकारियों के हस्ताक्षर और सरकार की मुहर का इस्तेमाल किया गया था। आईएएनएस की रिपोर्ट के मुताबिक शुरुआती जांच में बताया गया कि इस घोटाले को आमतौर पर पूर्व मुख्यमंत्री मायावती और अखिलेश यादव के कार्यकाल के दौरान अंजाम दिया गया। अब तक सोलह दशमलव छप्पन करोड़ रुपए की फर्जी रसीदों का पता चला है। माना जा रहा है कि इस बड़े घोटाले का अंश मात्र है, जबकि सरकारी धन के इस दुरुपयोग के संबंध में योगी आदित्यनाथ की सरकार ने आर्थिक अपराध शाखा को पता लगाने का निर्देश दिया है कि बीज घोटाला सिर्फ कानपुर के सरकारी गोदाम में हुआ है या उत्तर प्रदेश के दूसरे जिलों में भी ऐसा हुआ है। कृषि विभाग के वरिष्ठ अधिकारी उमाशंकर पाठक के अनुसार कानपुर पुलिस ने उत्तर बीज और विकास निगम की जांच के आधार पर प्राथमिकी दर्ज की है। यह घोटाला पिछले साल तब उजागर हुआ जब बीज निगम ने भुगतान के लिए अपना बिल कृषि विभाग के पास भेजा। जांच के दौरान निन्यानवे लाख रुपए का एक फर्जी बिल पाया गया। बाद में घोटाले की विभागीय जांच शुरू की गई। ऐसी खबरें हैं कि पूर्व मुख्यमंत्री मायावती के कार्यकाल 2007-2012 और उसके बाद सत्ता में आए अखिलेश यादव के कार्यकाल 2012 से लेकर 2017 के दौरान 16.16 करोड़ रुपए के बिल फर्जी पाए गए। इस पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बड़े खर्चे वाले अहम मंत्रालयों के सचिवों को आंतरिक लेखा परीक्षा पर ध्यान देने का निर्देश दिया है ताकि सक्षम तरीके से सरकार का संचालन सुनिश्चित हो। मुख्यमंत्री ने पहले ही भ्रष्टाचार का अड्डा बने पशुपालन और चकबंदी विभागों के कई भ्रष्ट अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। इससे पहले गोमती रिवर फ्रंट योजना और खनन घोटाला जैसे भ्रष्टाचार से संबंधित अहम मामलों की जांच मुख्यमंत्री ने केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सीबीआई को सौंप दी है।
भारतीय वायुसेना के रूस निर्मित ए एन थर्टी टू परिवहन विमान के लापता होने के बाद चौंकाने वाला खुलासा हुआ है। मिली जानकारी के मुताबिक ए एन थर्टी टू में जो S O S signal unit थी वह चौदह साल पुरानी थी। ए एन थर्टी टू ने ग्राउंड कंट्रोलर्स के साथ सोमवार दोपहर एक बजे से कम्युनिकेट करना बंद कर दिया था। सोमवार दोपहर असम के जोरहाट से उड़ान भरने के करीब तैंतीस मिनट बाद यह विमान लापता हो गया था और इस विमान में तेरह लोग सवार थे। इस विमान में सिग्नल इमरजेंसी लोकेटर ट्रांसमीटर यानी कि ई एल टी था। इसे S A R B E eight कहते हैं, जो ब्रिटिश फर्म सिग्नेचर इंडस्ट्री द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया था। S A R B E eight को ए एन थर्टी टू के कार्गो कंपार्टमेंट में इंस्टॉल किया गया था, जिससे यह कठिन परिस्थितियों में सिग्नल भेज सके। डिस्ट्रेस सिग्नल को एक सैटेलाइट द्वारा पकड़ा जाता था जो कोस्पा सड़सठ यानी कि international satellite aided search and rescue facility से संबंधित था। इसके अलावा डिस्ट्रेस सिग्नल को खोज पर गए विमान द्वारा भी सुना गया था, जो दो सौ तिरालीस एम एच जेड और पर ट्यून किया गया था, जो कि इंटरनेशनल एयर डिस्ट्रेस फ्रिक्वेंसी है। सिग्नेचर इंडस्ट्री के संदर्भ में 2004 की एक प्रेस विज्ञप्ति में विज्ञप्ति में कहा गया कि S A R B E five six seven और एट मॉड्यूल के ऑर्डर को केवल 5 जनवरी तक ही स्वीकार किया गया। इसकी डिलीवरी 2005 में ही प्लान की गई थी। बैटरी, स्पेयर, सर्विस और सपोर्ट इस तारीख के बाद भी मौजूद रहेंगे। इस विज्ञप्ति में कहा गया कि इस तरह की सामग्री को प्रयोग करने वाले ऑर्गेनाइजेशन को यह नोट करना चाहिए कि पर्सनल लोकेटर, अ, बिकॉन्स के लिए सैटेलाइट मॉनिटरिंग फैसिलिटीज में बदलाव लाने का मतलब है कि पुराने प्रोडक्ट्स 2019 तक पुराने पड़ जाएंगे। S A R B E eight emergency locator transmitter को S A R B E G two R E L T unit द्वारा रिप्लेस किया गया था, जिसे, जिसे ओरोलिया द्वारा बेचा गया था। यह एक यूएस और फ्रांस आधारित कंपनी है जो 2006 में बनी थी। भारतीय वायुसेना, जो कि ए एन थर्टी टू की लॉन्च कस्टमर थी, ने 1986 में इसकी शुरुआत की थी। वर्तमान में भारतीय वायुसेना 105 विमानों को संचालित करती है, जो ऊंचे क्षेत्रों में भारतीय सैनिकों को लैस करने और शोक करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इसमें चीनी सीमा भी शामिल है। 2009 में भारत ने 400 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट यूक्रेन के साथ किया था, जिसमें ए एन थर्टी टू की ऑपरेशनल लाइफ को अपग्रेड और एक्सटेंड करने की बात कही गई थी। अपग्रेड किया गया A N thirty two R I aircraft छियालीस में, अ, दो कंटेम्प्रेरी इमरजेंसी लोकेटर ट्रांसमीटर शामिल किए गए थे, लेकिन ए एन थर्टी टू को अब तक अपग्रेड नहीं किया गया था। हालांकि अभी तक विमान के बारे में कोई जानकारी नहीं मिल सकी। इस खोज में इंडियन नेवी भी अपने पी एट मीराटाइम एयरक्राफ्ट के साथ लग गया है।
तो ये थी महत्वपूर्ण खबर। अब आपको बताता हूं आज का इतिहास। सोलह में मुगल शासक औरंगजेब आधिकारिक रूप से दिल्ली की गद्दी पर बैठा था। उन्नीस सौ तिरपन में डेनमार्क में आज के दिन नया संविधान लागू हुआ था। उन्नीस सौ सड़सठ में इजराइल ने मिस्र पर हमला कर उसके करीब 400 लड़ाकू विमान नष्ट कर दिए थे। उन्नीस सौ चौरासी में पंजाब के अमृतसर में सिखों के धर्मस्थल स्वर्ण मंदिर में भारतीय सेना ने ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया था, आपको भी याद होगा। उन्नीस सौ नब्बे में सोवियत संघ के आखिरी राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव को नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया था आज ही के दिन। अब वक्त हो गया आपसे विदा लेने का। कल फिर मिलेंगे नई खबरों के साथ, नए इतिहास के साथ, जिसमें हम बात करेंगे आज के हिंदुस्तान की और आपके सरोकार की, जिसमें हम आपको इसी तरह से सच्चाई दिखाते रहेंगे। धन्यवाद।